भारत के पांच सबसे बड़े bridge. दोस्तों, वैसे तो दुनिया में बहुत बड़े बड़े ब्रिजेस हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम भारत के पांच सबसे बड़े bridge के बारे में जानेंगे। तो गाइस बने रहिए आप हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। नंबर वन, भूपेन हजारिका सेतु। भूपेन हजारिका सेतु भारत का सबसे लंबा पुल है। इस पुल की लंबाई 9.15 किलोमीटर और चौड़ाई 12.9 मीटर है। इस bridge को ढोला सादिया के नाम से भी जाना जाता है। यह पुल असम राज्य के तिनसुकिया जिले में लोहित नदी के ऊपर बना हुआ है, जो कि असम और अरुणाचल प्रदेश को एक दूसरे के साथ जोड़ने का काम करता है। इस पुल की आधारशिला 2003 में अरुणाचल प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री मुकुट मिठू ने रखी थी। 14 साल में बनकर तैयार हुए इस पुल का उद्घाटन 26 मई 2017 को पीएम नरेंद्र मोदी ने किया था। Number two, Dibang river bridge. Dibang bridge Arunachal Pradesh में दिबांग नदी पर बनाया गया है। यह bridge भारत का दूसरा और अरुणाचल प्रदेश का सबसे लंबा और बड़ा bridge है, जो कि बोमजीर और मालेक गांव को जोड़ता है और भारत में अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी हिस्से में दम्बुक और रोइंग के बीच हर मौसम में कनेक्टिविटी प्रदान करता है। 6.2 किलोमीटर लंबा ये पुल भारतीय सेना की चीनी सैन्यों से खतरे से निपटने के लिए बहुत मदद करता है। इसका निर्माण कार्य 2013 में शुरू हुआ था और 2018 में बनकर तैयार हो गया था। नंबर थ्री, महात्मा गांधी सेतु। पटना से वैशाली जिला को जोड़ने के लिए गंगा नदी के ऊपर उत्तर दक्षिण की दिशा में एक बना bridge है। इस पुल को गंगा सेतु के नाम से भी जाना जाता है। 18,860 फीट ऊंचा और 5,750 मीटर लंबा यह पुल भारत का तीसरा सबसे बड़ा पुल है। साथ ही यह दुनिया का पहला ऐसा bridge है जो कि एक ही नदी के ऊपर इतना बड़ा bridge बनाया गया हो। इसका उद्घाटन मई साल उन्नीस सौ बयासी में भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने किया था और ये bridge साल 2017 में ढोला सादिया पुल के बनने से पहले यही भारत का सबसे बड़ा पुल हुआ करता था। Number four, Bandra sea link bridge. Bandra को मुंबई के पश्चिम उपनगरों से जोड़ता है। इस bridge को राजीव गांधी सागर लिंक के नाम से भी जाना जाता है। वर्ली सी लिंक पुल 5.6 किलोमीटर लंबा आठ ट्रैफिक लेन वाला पुल है। हर दिन यहाँ से लगभग सैंतीस हजार पाँच सौ कारों का आना जाना होता है। बांद्रा सी लिंक bridge का निर्माण साल 2000 से शुरू होकर 10 साल बाद 24 मार्च 2010 को पूर्ण हुआ। इस bridge के बन जाने के बाद बांद्रा से वर्ली तक का सफर एक घंटे से भी कम हो गया। नंबर पाँच, डिब्रूगढ़ और धेमाजी जिले को जोड़ने वाला बोगीबिल bridge भारत का पांचवा सबसे बड़ा bridge है। ब्रह्मपुत्र नदी पर बने इस पुल की लंबाई 4.94 किलोमीटर है। ये पूरे ऊपरी असम और अरुणाचल प्रदेश को जोड़ने का काम करता है। इस bridge पर दो पार्ट्स बनाए गए हैं। इसके निचले पार्ट पर ट्रेन चलती है, जबकि इसके ऊपरी वाले भाग पर गाड़ियां चलती हैं। इसका निर्माण साल 2000 में शुरू हुआ था और 18 साल के लंबे समय के बाद ये 2018 में पूरी तरह से बनकर तैयार हो गया। तब इस bridge को 25 दिसंबर 2018 को लोगों के लिए शुरू कर दिया गया था। तो दोस्तों, ये थे भारत के पांच सबसे बड़े bridge. आप इन सभी bridge में से कौन से bridge पर गए हैं, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें।